हाँ जी, सभी साथियों को नमस्कार। वैट सब ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इससे पहले वाली क्लास के अंदर हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा और अब हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है फीमेल के केस में वह होगी ओवरी, और मेल के केस में हमने बताया था कि जो प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो होता है टेस्टिकल। ओवरी जिसकी संख्या दो होती है, एक लेफ्ट ओवरी एक होगी राइट ओवरी। माना गया है कि बोवाइन के केस के अंदर जो राइट ओवरी होती है वो लेफ्ट ओवरी से क्या होती है, बड़ी होती है, और टेस्टिकल के केस के अंदर जो लेफ्ट टेस्टिकल होता है वो राइट टेस्टिकल से क्या होता है, बड़ा होता है। लंग्स के केस के अंदर राइट जो लंग होता है वो लेफ्ट लंग से क्या होता है, बड़ा होता है। लेफ्ट लंग से क्या होता है, बड़ा होता है। अब हम बात करते हैं कि जो ओवरी होगी वह पेल्विक कैविटी के अंदर सिचुएटेड होती है, और जो ब्रॉड लिगामेंट का पार्ट होता है मेजो ओवरियम, उससे क्या होती है, यह जुड़ी हुई होती है। मेजो ओवरियम से क्या होती है, जुड़ी हुई होती है। मेजो ओवरियम से क्या होगी, जुड़ी हुई होती है। ओवरी से ओवुलेशन होगा, मतलब कि ओवरी से अंडे का बाहर निकलना, ओवम का बाहर निकलना। वास्तव में यहाँ अंडा न निकलकर मोस्ट स्पीसीज के अंदर सेकेंडरी ओसाइट्स निकलते हैं, सेकेंडरी ओसाइट्स निकलते हैं। लेकिन हॉर्सेज और मेयर और बीच के केस के अंदर ओवुलेशन की जो प्रोसेस होती है वो प्राइमरी ओसाइट से ही हो जाती है। क्या हो जाती है, प्राइमरी ओसाइट से होती है। किसके अंदर, मेयर और बीच के अंदर। और अलग जो इससे अलग जो स्पीसीज होती है उनके अंदर देखा गया है कि जो ओवुलेशन है वो सेकेंडरी ओसाइट्स के अंदर होता है। अब देखिए जो उगोनिया बनते हैं वो बच्चे के जन्म से पहले ही जितने बनने होते हैं वह बन जाते हैं। मतलब बच्चे के जन्म के बाद उगोनिया की संख्या कभी भी नहीं बढ़ती फीमेल के केस में। जैसे ही फीमेल काफ ने जन्म लिया तो उसके अंदर जो पहले जितनी भी उगोनिया थे उतनी ही वह संख्या रहती है, आगे डिक्रीज हो जाती है लेकिन बढ़ने का कोई चांसेस नहीं रहता। जितनी भी उगोनिया बनती हैं वो उसकी जो फीटल स्टेज होती है उसके अंदर बन जाती है। तो इसी से माना गया है कि जब फीमेल काफ का जन्म होता है उस समय पर उसके अंदर लगभग पचहत्तर हज़ार के करीब प्राइमरी ओसाइट देखने को मिलते हैं, और जब प्यूबर्टी स्टेज आती है उस समय पर इनकी संख्या पच्चीस हज़ार रह जाती है, और ओल्ड एज के अंदर इनकी संख्या लगभग पंद्रह सौ प्राइमरी ओसाइट हो जाती है, पंद्रह सौ ओसाइट हो जाती है। अब देखिए, अब हम बात करते हैं ओवरी के बारे में। ओवरी कहाँ पर रहती है, पेल्विक कैविटी के अंदर, और इसका जो वेट है वो पंद्रह से सात से पंद्रह ग्राम के बीच में रहता है। जो लेंथ होगी इसकी वह कितनी रहती है, चार सेंटीमीटर के करीबन मानी गई है। तो ओवरी के अंदर यहाँ पर वेट ध्यान में रखने वाली बात है कि सात से पंद्रह ग्राम के बीच में होगा और अलग अलग बुक्स के अंदर ये डाटा अलग अलग देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं शेप के बारे में कि ओवरी की शेप कैसी रहती है। अगर हम बात करें सीप की, गोट की और काऊ की, उसके अंदर यह शेप रहती है एलमंड शेप की, एलमंड शेप की। लेकिन अगर हम बफ की और बीच की बात करते हैं, वहाँ शेप रहती है ओवल शेप, ओवल शेप। अगर हम बात करें सो की, मतलब कि स्वाइन के केस में यह शेप रहती है मलबरी शेप, और in case of poultry, poultry के केस में यह शेप रहती है क्लस्टर ऑफ ग्रेप्स या बंचीज ऑफ ग्रेप्स, अंगूर के गुच्छे जैसी। और सी कैमल के अंदर यह शेप रहती है कॉन्टूर शेप की, मतलब कि इसका जो शेप है वो फिक्स नहीं होती। एक रहता है हमारा मेयर के केस के अंदर, मेयर के केस के अंदर जो ओवरी की शेप रहती है वो रहती है बीन शेप्ड। हॉर्सीज के केस के अंदर जो किडनी होगी, हॉर्सीज के अंदर जो किडनी होती है, लेफ्ट किडनी होगी वह बीन शेप्ड की होती है, लेकिन घोड़ों के अंदर जो राइट किडनी होती है वह हार्ट शेप होती है, जहाँ से क्वेश्चन बनता है कि घोड़ों की जो राइट किडनी होगी वह हार्ट शेप होती है और लेफ्ट किडनी होगी वह बीन शेप्ड और स्मूथ होती है, लोबुलेटेड नहीं होती। लेकिन बोवाइन की जो किडनी होती है वह लोबुलेटेड होती है। जो बीच होती है, बीच के केस के में जो ओवरी होगी, बीच में जो ओवरी होती है उसके चारों तरफ पेरिटोनियम मेम्ब्रेन होगी, पेरिटोनियम वाल होती है, जिसको क्या बोला जाता है, ओवरियन बरसा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ओवरियन बरसा बोला जाता है। कि बीच में जो ओवरी होती है, ओवरी के चारों तरफ पेरिटोनियम की जो वाल होती है उसके कारण उसकी ओवरी को क्या बोला जाता है, ओवरियन बरसा बोला जाता है। देखा गया है कि जो बोवाइन है उसके केस के अंदर, बोवाइन में जो ओवुलेशन होना होता है वो ओवरी के अलग-अलग पार्ट से होता है, अलग-अलग पार्ट से होगा। लेकिन घोड़ी के अंदर जो ओवुलेशन होता है वो सिर्फ ओवरी के एक ही पार्ट से होता रहता है, मतलब कि एक ही जगह से हो, होता रहता है, जिसकी वजह से वहाँ पर क्या बन जाता है, एक फोसा बन जाता है, गड्ढा बन जाता है। और उसी वजह से ओवरी के ऊपर इस जो संरचना को, इस स्ट्रक्चर को क्या बोला जाता है, ओवुलेशन फोसा बोला जाता है, क्योंकि बार-बार एक ही जगह से ओवुलेशन होने के कारण वहाँ फोसा बन जाता है। और मेयर के केस के अंदर इसको क्या बोला जाता है, ओवुलेशन फोसा बोला जाता है। अब हम बात करते हैं जो प्राइमरी ऊसाइट बनता है, प्राइमरी ऊसाइट से क्या बनेगा, ग्राफियन फॉलिकल बनेगा, और ग्राफियन फॉलिकल से एस्ट्रोजन हार्मोन निकलता है, और एस्ट्रोजन हार्मोन के कारण ही पशु होगा जो वो क्या आता है, हीट में आता है। क्या आता है, हीट में आता है।
अब हम बात करेंगे जो ओवुलेशन होता है, जो पशु के अंदर ओवुलेशन होगा वो कैसे होता है। जैसे ही पशु के अंदर जो प्राइमरी ओसाइट्स होती है, प्राइमरी ओसाइट होंगी, इसके ऊपर एफ एस एच हार्मोन काम करता है। एफ एस एच हार्मोन की वजह से यह प्राइमरी ओसाइट मैच्योर होती है और मैच्योर होने के बाद यह एक शेप ले लेती है जिसका नाम होगा ग्रेफिन फोलिकल। ग्रेफिन फोलिकल के ऊपर एल एच हार्मोन काम करता है और इसको रप्चर करने का काम करेगा। रप्चर होने के बाद यहाँ से क्या निकलता है, ओवम निकलता है, मतलब कि सेकेंडरी ओसाइट्स निकलती है। और ये secondary oocyte fallopian tube, fallopian tube यानी कि ओविडक्ट, ओविडक्ट के अंदर क्या चली जाती है, यह ओवम चला जाता है। जो ग्रेफिन फोलिकल से, मैच्योर ग्रेफिन फोलिकल से एल एच हार्मोन की वजह से जो ओवम निकला था वह फैलोपियन ट्यूब के अंदर क्या करा चला जाता है, क्या करता है, उसके अंदर चला जाता है। ग्रेफिन फोलिकल जैसे ही रप्चर होता है वहाँ से ओवम निकलता है और वहाँ एक स्ट्रक्चर डेवलप हो जाती है जिसको क्या बोला जाता है, कार्पस ल्यूटियम बोला जाता है। कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, कार्पस ल्यूटियम से क्या निकलता है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन निकलता है, जो क्या करता है, प्रेगनेंसी को क्या रखता है, बनाए रखता है, प्रेगनेंसी को बनाए रखता है। मान लीजिए पशु प्रेग्नेंट नहीं होता तो एंडोमेट्रियम जो वाल होती है यूट्रस की, वहाँ से P G F two alpha hormone निकलता है, जो क्या कर देता है, कार्पस ल्यूटियम को रिग्रेस कर देता है। रिग्रेस होने के बाद वहाँ पर एक सफ़ेद धब्बा बन जाता है जिसको क्या बोला जाता है, कार्पस एल्बिकेंस बोला जाता है, कार्पस एल्बिकेंस बोला जाता है। अब हम बात करते हैं ओविडक्ट की। क्या करते हैं, ओविडक्ट की। ओविडक्ट को हम फैलोपियन ट्यूब भी बोलते हैं, फैलोपियन ट्यूब भी बोलते हैं। इसका जो पहला पार्ट होता है वो होगा इनफंडिबुलम। क्या होता है, इनफंडिबुलम। जो सेकंड पार्ट होगा वह होगा एम्पुला, और जो थर्ड पार्ट होगा वो होगा इस्थमस। क्या होता है, इस्थमस। जो इनफंडिबुलम होता है वह कीप के आकार का होता है, कीप के आकार का हो, होगा। और जैसे ही ग्रेफिन फोलिकल से ओवम निकलना, सेकेंडरी ओसाइट निकलता है, तो यह ओवम इनफंडिबुलम की जो कीप जैसी संरचना होगी, कीप जैसी जो फनल शेप स्ट्रक्चर होती है, तो इनफंडिबुलम उस ओवम को क्या कर लेता है, कैप्चर कर लेता है। क्या कर लेता है, कैप्चर कर लेता है, या फिर एक डिफ्यूजन प्रोसेस के द्वारा वह ओवम इनफंडिबुलम के अंदर चला जाता है। इनफंडिबुलम से पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के द्वारा वह एम्पुला और इस्थमस पार्ट तक पहुंचता है। एम्पुला का जो लास्ट पार्ट है और इस्थमस का जो पहला पार्ट होगा, उस जंक्शन के ऊपर जाकर इस जो बोवाइन है, मोस्टली स्पीसीज है, उसके अंदर क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है। अगर एग्जाम के अंदर आ जाए कि ओविडक्ट का कौन सा पार्ट होगा जहां पर फर्टिलाइजेशन होता है, अगर ऑप्शन के अंदर अकेला एम्पुला आए और दूसरा एक ऑप्शन आ जाए एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन, तीसरा आ जाए ओविडक्ट, तो वहां पर आपको लगाना है एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन। अगर एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन न हो तब आपको आंसर लगाना है एम्पुला, अगर एम्पुला भी ना हो तो आपको लगाना है ओविडक्ट। क्या लगाना है, ओविडक्ट।
तो यहाँ से फर्टिलाइजेशन के बाद यह अंडा कहाँ पर चला जाता है? एंडोमेट्रियम की वाल में जाकर इम्प्लांट हो जाता है, इम्प्लांट हो जाता है। लेकिन पोल्ट्री के में देखा गया है कि जो इनफंडिबुलम वाला पार्ट है, जो फनल शेप का था, यहीं पर फर्टिलाइजेशन हो जाता है। पोल्ट्री के केस के अंदर ओविडक्ट का जो पहला पार्ट है इनफंडिबुलम, वहीं पर क्या हो जाता है? फर्टिलाइजेशन हो जाता है। फर्टिलाइजेशन के बाद जैसे ही जाइगोट बनता है, उसके बाद जो स्टेज आती है ब्लास्टुला, ग्लोमेरुला, गैस्ट्रुला, ये स्टेजेज आती है। उन स्टेजेज के बाद इम्प्लांटेशन हो जाता है कहाँ पर? यूट्रस के अंदर। यूट्रस को क्या बोला जाता है? वोम भी बोला जाता है। अब हम पढ़ेंगे पोल्ट्री के बारे में। पोल्ट्री के अंदर जो ओविडक्ट के पार्ट होते हैं वे पांच पार्ट होंगे। पहला पार्ट होता है इनफंडिबुलम। इनफंडिबुलम के अंदर क्या होगा? फर्टिलाइजेशन हो जाता है। फर्टिलाइजेशन होने के बाद योक बनता है। योक कहाँ पर बनता है? इनफंडिबुलम के अंदर बनता है, जहाँ पर लगभग कितनी मिनट लगती है अंडे को? पंद्रह मिनट लगती है। सेकंड पार्ट होता है वो होता है मैग्नम। मैग्नम जो कि सबसे बड़ा पार्ट होगा, सबसे बड़ा पार्ट होता है। और यहाँ पर क्या बनता है? मैग्नम। मैग्नम के अंदर बनता है एल्बुमिन। मैग्नम के अंदर क्या बनता है? एल्बुमिन बनता है। और यहाँ पर अंडा है तीन घंटे तक रहता है। थर्ड पार्ट होगा वह होता है इस्थमस। इस्थमस, इस्थमस के अंदर यहाँ पर क्या बनता है? सेल मेम्ब्रेन बनती है और यहाँ पर अंडा एक घंटा पंद्रह मिनट तक रहता है। जो फोर्थ पार्ट होगा वह होगा यूट्रस। यूट्रस के अंदर सब अंडा है वो सबसे ज़्यादा देर तक रहता है, लगभग अठारह से बीस घंटे तक रहता है। और यहाँ पर क्या बनती है? एग सेल बनती है। और लास्ट पार्ट होगा वो होगा क्लोइका। और क्लोइका यह है कॉमन पासेज का काम करता है रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर, यूरिनरी सिस्टम के अंदर और डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर। और यहीं से अंडा बाहर निकल जाता है, जिसको क्या बोला जाता है? ओविपोजिशन बोला जाता है, जो कि वैसोटोसिन हार्मोन की वजह से बाहर की तरफ निकल जाता है। उसको क्या बोला जाता है? ओविपोजिशन बोला जाता है। अब हम पढ़ते हैं यूट्रस के बारे में। यूट्रस के बारे में, यूट्रस को क्या बोला जाता है? वोम भी बोला जाता है। इसके तीन पार्ट हो गए। पहला होगा बीच में यूट्रस की बॉडी, पीछे जो सर्विक्स होगा उसको बोला जाता है नेक ऑफ वोम, और उससे पहले होरन्स। उससे पहले क्या होते हैं? होरन्स होते हैं। क्या होते हैं? होरन्स। अब देखिए जो यूट्रस होता है वह पेल्विक कैविटी का जो ब्रॉड लिगामेंट होगा, जिसको बोला जाता है मेजोमेट्रियम। और ओवरी किससे कनेक्टेड थी ब्रॉड लिगामेंट के? मीजो ओवरियम से। लेकिन जो यूट्रस होगा वो मीजोमेट्रियम से क्या होता है? जुड़ा हुआ होता है। यूट्रस के, के कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं, यूटेराइन होरन, एक होता है बॉडी। यूटेराइन होरन अस्सी से नब्बे परसेंट भाग को बनाएंगे और दस से बीस परसेंट भाग कौन बनाता है? यूट्रस की बॉडी बनाती है। अब हम देखते हैं कि जो कैमल होगा, कैमल के केस के अंदर, सी कैमल के केस के अंदर जो लेफ्ट होरन होगा, लेफ्ट होरन होता है वह है राइट होरन से क्या हो जाता है? बड़ा हो जाता है। राइट होरन से क्या होता है? बड़ा होता है।
काऊ, बफ और मेयर के केस के अंदर जो यूट्रस होगी उसकी लंबाई 35 से 60 सेंटीमीटर देखने को मिलती है, 35 से 60 सेंटीमीटर देखने को मिलती है और अलग-अलग बुक्स के अंदर ये डाटा अलग-अलग भी देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं यूट्रस की शेप की। जैसे हमने ओवरी की शेप की बात की थी वैसे ही यूट्रस की शेप की बात करते हैं। काऊ, बफ, सीप और गोट, इसके अंदर जो यूट्रस की शेप होती है होती है वाई शेप। क्या होती है? वाई शेप। और ओवरी की शेप कैसी थी? Almond shape. जो मेयर होगी वहाँ पर यूट्रस की शेप होगी टी शेप, और यहाँ पर जो ओवरी की शेप थी वो कैसी थी? Bean shape. बीच के केस में ओवल शेप बताई थी ओवरी, लेकिन जो यूट्रस होगा वो कैसा होगा? वी शेप होगा, और बीच में वी शेप का ही पेनक्रियाज देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं सी कैमल के बारे में। सी कैमल के अंदर वाई और टी के बीच का यूट्रस देखने को मिलता है, और जो ओवरी होगी वह कंटूर शेप की थी, कंटूर शेप की देखने को मिली थी। ये हो गया क्लियर। इसके बाद हम देखते हैं जो यूट्रस होगा, यूट्रस की जो अंदर वाली वाल होती है वह कैस-, कैसी होती है? सॉफ्ट होगी, उसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम। और एंडोमेट्रियम का काम होता है जो इम्प्लांट हुआ था फीटल, फीटस, उसको क्या करना? न्यूरिश करना, उसका मतलब पोषण करना। और एंडोमेट्रियम के अंदर लगभग 80 से 100 क्रंकल्स होते हैं, जो कि जो फीटस होगा अंदर उसकी प्लेसेंटा से क्या रहते हैं? कनेक्टेड रहते हैं। मतलब कि जो प्लेसेंटा का कोटिलिडन वाला पार्ट होगा वो फीटल का होगा, और क्रंकल्स वाला पार्ट होगा वो एंडोमेट्रियम का होता है। अगर एंडोमेट्रियम के अंदर स्वेलिंग हो जाए तो उसको क्या बोलते हैं? एंडोमेट्राइटिस बोलते हैं। और जो यूट्रस होगा, यूट्रस से जो जो हार्मोन निकलते हैं उसके बारे में बता देते हैं। यूट्रस से P M S G, pregnant mare serum gonadotropin, H C G और P G F two alpha hormone क्या करते हैं? निकलते हैं। पी एम एस जी हार्मोन है, यह एफ एस एच हार्मोन की तरह काम करता है, और एच सी जी हार्मोन होगा यो ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन, यह एल एच हार्मोन की तरह काम करता है, एल एच हार्मोन की तरह काम करता है। अब हम बात करते हैं सर्विक्स के बारे में। सर्विक्स को नेक ऑफ वोम भी बोला जाता है, और सर्विक्स यह मोटे रस्से की तरह होगी, मोटे रस्से की तरह होगी, जिसकी लंबाई 2 से 5 सेंटीमीटर माना गया है, 2 से 5 सेंटीमीटर माना गया है। सर्विक्स के अंदर जैसे ये सर्विक्स हो गई, इसका जो वेजाइना वाली तरफ पार्ट होगा उसको एक्सटर्नल ओस ऑफ सर्विस बोलते हैं, और अंदर वाले को इंटरनल ओस ऑफ सर्विस बोला जाता है। इसके अंदर ट्रायंगुलर ये बैंड देखने को मिलते हैं, जो कि एआई के दौरान क्या करते हैं, समस्या पैदा करते हैं। इनका मुख्य काम ये होगा कि जब पशु प्रेग्नेंट हो जाता है, यह सर्विक्स को क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं और अंदर इन्फेक्शन को भी जाने नहीं देते। अगर पशु हीट में नहीं है तब भी यह क्या करते हैं, बंद रहते हैं। एआई के दौरान या फिर नेचुरल सर्विस के दौरान जो बोवाइन के केस में, बोवाइन के केस में जो सीमन रखा जाता है या सीमन डिपॉजिट किया जाता है वो किया जाता है मिड सर्विक्स के अंदर, मिड सर्विक्स के अंदर। लेकिन कुछ स्पीसीज है उनके अंदर जो सीमन होगा, मान लीजिए हम आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कर रहे हैं एआई के अंदर, तब हम सीमन को कहाँ पर कहाँ पर डिपॉजिट करते हैं, मिड सर्विक्स के अंदर, या फिर यूटेराइन जो मिड सर्विक्स से आगे एक इंच पार्ट वहाँ पर मिड सर्विक्स को, सॉरी सर्विक्स को कवर करते ही यूटेराइन बॉडी के अंदर वहाँ पर रखते हैं। लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो मिड सर्विक्स ही होगा, मिड सर्विक्स ही आंसर लगाना आपको। कुछ स्पीसीज होगी जैसे कि बोवाइन के केस में, जैसे बुल है, गाय व भैंस के केस के अंदर सीमन जो नेचुरल मेटिंग के द्वारा सीमन बुल के द्वारा डिपॉजिट किया जाता है वो किया जाता है वेजाइना के अंदर। कहाँ पर? वेजाइना के अंदर। लेकिन हॉर्सिज और स्वाइन के केस के अंदर जो सीमन है वह कहाँ पर डिपॉजिट किया जाता है नेचुरल सर्विस के दौरान, वह किया जाता है सर्विक्स के अंदर। कहाँ पर? सर्विक्स के अंदर नेचुरल मेटिंग के दौरान। अब जो सर्विक्स है उसके अंदर जो हमने बताए थे फोल्ड, वो क्या करते हैं, जो भी बैक्टीरिया है माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनको किसके अंदर, यूट्रस के अंदर जाने नहीं देते, और जब पशु प्रेग्नेंट होता है तो ये क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। और इसी सर्विक्स के चारों तरफ एक मांस का फोल्ड होता है जिसको क्या बोला जाता है, फोर्निक्स बोला जाता है, यह एक ब्लाइंड सैक होता है। अब हम पढ़ते हैं वेजाइना के बारे में। कोपुलेटरी ऑर्गन क्या होता है, वेजाइना होगा। बर्थ कैनाल किसको बोला जाता है, वेजाइना को बोला जाता है। बर्थ कैनाल भी वेजाइना को बोला जाता है। वेजाइना की जो काऊ और बफ के केस के अंदर जो लंबाई बताई गई है वह बताई गई है पच्चीस से तीस सेंटीमीटर, चौड़ाई बताई गई है दस से पंद्रह सेंटीमीटर। एक टर्म और आती है हाइमन। हाइमन क्या होता है, जो वेजाइना और जो बाहर वुल्वर लिप्स होते हैं उनका जो पार्ट होगा अंदर की तरफ वेस्टिब्यूल बोलते हैं जिसको, उनके बीच में एक मेम्ब्रेन होती है जो क्या रह जाती है, फर्स्ट जो मेटिंग होते हैं हो जाती है उसके दौरान हट जाती है, उस मेम्ब्रेन को क्या बोला जाता है, हाइमन बोला जाता है। अगर यह परसिस्ट रहती है, वेजाइना और वेस्टिब्यूल के बीच में एक मेम्ब्रेन होती है जो फर्स्ट, फर्स्ट मेटिंग के दौरान हट जाती है, फट जाती है, जिसके कारण ब्लीडिंग होगी, उसको बोला जाता है हाइमन। अगर यह हाइमन मोटी हो जाए और फर्स्ट मेटिंग के दौरान यह रप्चर ना हो, मतलब बार बार मेटिंग के दौरान यह रप्चर ना हो, तो इससे क्या होगा, पशु प्रेग्नेंट नहीं हो पाएगा। और इस बीमारी को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं वाहिट। अगर हाइमन है वह परसिस्ट रह जाए तो उसको क्या बोला जाता है, white heifer, white heifer disease बोला जाता है, वाइट हिफर डिजीज बोला जाता है, जिसके कारण क्या हो जाएगा, जो मेल होगा वो क्या करनी कर पाता, मेटिंग नहीं कर पाता। अब हम पढ़ते हैं वुल्वा के बारे में। वुल्वा के बारे में जो बाहर से जो हमें वुल्वर लिप्स दिखाई देते हैं उसके अंदर दो पार्ट होंगे, एक पार्ट होगा अंदर की तरफ वेस्टिब्यूल, एक पार्ट होगा लाइबिया, वेस्टिब्यूल और लाइबिया। जो वल्वा का, जो वल्वा का जो वजाइना से जो पार्ट जुड़ा हुआ होता है उसके ऊपर हमें एक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है क्लाइटोरिस, जो कि मेल के अंदर ग्लांस पेनिस के एनालोगस होता है, वेस्टिब्यूल बोला जाता है। और लाइबिया दो हो गए, लाइबिया माइनोरा और लाइबिया मेजोरा। जो बाहर वाला पार्ट होता है वल्वा का उसको बोला जाता है माइनो, अंदर वाला पार्ट होगा उसको बोला जाएगा लाइबिया माइनोरा, और बाहर की तरफ जो पार्ट हमें दिखाई देता है उसको बोला जाता है लाइबिया मेजोरा, लाइबिया मेजोरा। और लाइबिया माइनोरा होगा, लाइबिया माइनोरा किसके एनालोगस होता है मेल के अंदर। मेल के अंदर लाइबिया जो माइनोरा होगा, माइनोरा तो होता है प्रीप्यूस शीथ के एनालोगस, और लाइबिया मेजोरा होगा वह होगा स्क्रोटम के, किसके, स्क्रोटम के एनालोगस होगा। और घोड़े के अंदर जो प्रीप्यूस शीथ होती है यह क्या होगी, डबल फोल्डेड होती है, डबल फोल्डेड होती है। और प्रीप्यूस डाइवर्टिकुलम, प्रीप्यूस डाइवर्टिकुलम यह स्वाइन के अंदर देखने को मिलता है, स्वाइन के अंदर देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं कि जो ऊजेनेसिस की प्रोसेस थी वह कैसी हुई। सबसे पहले तो हम यह देखते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन ओवरी को बता दिया, पेल्विक कैविटी के अंदर सिचुएटेड होती है और मेजो ओवरियम ब्रॉड लिगामेंट से अटैच होती है। मेन ऑर्गन हमने बताया ओविडक्ट जिसको फैलोपियन ट्यूब भी बोलते हैं, यूट्रस बताया जिसको वोम बोलते हैं, सर्विक्स जिसको नेक ऑफ वोम बोला जाता है। फैलोपियन ट्यूब के आगे हमने पार्ट बताए जिसके अंदर हमने एम्पुला बताया, इनफंडिबुलम बताया और इस्थमस बताया, और बताया कि फर्टिलाइजेशन एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन के ऊपर होता है। कोपुलेटरी ऑर्गन हमने वेजाइना बताया और वेजाइना को ही हमने बर्थ कैनाल का नाम दिया। फीटल स्टेज के अंदर क्या होता है, जो वुल्फियन डक्ट हो, वुल्फियन डक्ट होगी, वुल्फियन डक्ट को ही मेजोनेफ्रिक डक्ट बोलते हैं, जिससे कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बनते हैं। और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के जो ऑर्गन्स है वे बनते हैं मुलेरियन डक्ट से, जिसको पैरामीजोनेफ्रिक डक्ट भी बोला जाता है, पैरामेजोनेफ्रिक डक्ट भी बोला जाता है फीमेल के। एक होता है canal of Gartner, canal of Gartner female के अंदर देखने को मिलते हैं, लेकिन यह रेमिनेंट होती है वुल्फियन डक्ट की। और वुल्फियन डक्ट क्या बनाता है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को बनाता है, लेकिन वुल्फियन डक्ट की जो रेमिनेंट है वह मिलती है फीमेल के अंदर, जिसको क्या बोला जाता है, कैनाल ऑफ गार्टनर बोला जाता है, जो कि एक्सटर्नल यूरिथ्रल ओरिफिस के दोनों तरफ देखने को मिलती है। ओवरी के अंदर जो इन्फंडिबुलम होगा वो फनल शेप का होगा, उसके बाद एम्पुला, उसके बाद इस्थमस। फर्टिलाइजेशन एम्पुला के अंदर या फिर एम्पुलरा, एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन के ऊपर। बर्ड्स के अंदर इन्फंडिबुलम के अंदर ही फर्टिलाइजेशन हो जाता है। हमने बताया कि जो यूट्रस के पार्ट हो गए, यूटेराइन बॉडी, हॉर्न, नेक और सर्विक्स है। सर्विक्स के बाद जो बाहर की तरफ होगा एक्सटर्नल ओस वेजाइना वाली तरफ, और इंटरनल ओस जो कि यूट्रस की तरफ है होता है। वुल्वर लिप्स के बारे में पढ़ा।
अब हम पढ़ते हैं कि कैसे ऊजेनेसिस होगा। हमने जो टेस्टिकल के बारे में पढ़ा था उसमें स्पर्मेटोगोनियम के बारे में पढ़ा था कि स्पर्मेटोगोनियम टू एन थे और वहाँ पर मिटोसिस हुई, वहाँ से जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बने वो टू एन बने। लेकिन चार बार क्या हुआ था, मिटोसिस हुआ था। चार बार होने के कारण एक से दो बने, दो से चार, चार से कितने बने आठ, और आठ से सोलह। हमें क्या बने, जो फर्स्ट मिटोसिस हुआ था वहाँ पर क्या मिले थे, सोलह स्पर्मेटोसाइट देखने को मिले थे। और आगे एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से दो क्या बने थे, एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से दो सेकेंडरी बने थे, तो दो हुए तो टोटल कितने बन गए थे, चार स्पर्मेटोसाइट बन गए थे। कहने का मतलब क्या था कि जो स्पर्मेटोसाइट के केस में जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से उससे कितने चार स्पर्म बने थे, और सेकेंडरी जो स्पर्मेटोसाइट से थे उससे कितने दो स्पर्म बने थे, और टोटल कितने बने थे सिक्सटी फोर। अब हम ऊजेनेसिस के बारे में पढ़ते हैं। हमने पढ़ा कि इसके अंदर जो फीटल स्टेज होती है उसी के अंदर जितने भी उगोनिया बनने होते हैं, उगोनिया का मतलब बहुत सारे उगोनियम, उगोनियम होती है सिंगुलर, उगोनिया होता है प्लूरल। तो जितने भी उगोनिया बनने थे वह जन्म से पहले ही बन जाते, उसके बाद नहीं बनते। तो मान लीजिए यह उगोनियम है, एक उगोनियम होगा, इसके ऊपर क्या होता है, ये टू एन क्या होगा, नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो गए, और इसके ऊपर क्या हुआ, मिटोसिस हुआ। मिटोसिस फर्स्ट हुआ, मिटोसिस फर्स्ट होते हुए ही ये यहाँ पर क्या बन गया, प्राइमरी उसाइट बन जाता है, प्राइमरी उसाइट बन जाता है। लेकिन यह प्राइमरी उसाइट अरेस्ट हो जाता है किसके अंदर, प्रोफेज फर्स्ट के अंदर, प्रोफेज फर्स्ट के अंदर। कैसे, देखिए उगोनियम था, इसके ऊपर क्या था, नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने थे, टू एन थे। यहाँ पर क्या हुआ, फर्स्ट मियोसिस हुआ, क्या हुआ, फर्स्ट मियोसिस, और फर्स्ट मियोसिस स्टॉप हो गई कहाँ पर, प्रोफेज फर्स्ट के अंदर, प्रोफेज फर्स्ट की डिप्लोटिन स्टेज के अंदर। उगोनियम फर्स्ट था, पहले उगोनियम था, प्लूरल को बोलते हैं उगोनिया, सिंगुलर को बोला जाता है उगोनियम। उगोनियम था, नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने थे, टू एन। यहाँ पर मियोसिस फर्स्ट हुआ, मियोसिस फर्स्ट के बाद क्या बनता है, प्राइमरी उसाइट बनता है। प्राइमरी उसाइट के बाद, प्राइमरी उसाइट के साथ साथ एक पोलर बॉडी बनती है, लेकिन जो प्राइमरी उसाइट बना यह अरेस्ट हो गई, यह स्टेज क्या हो जाती है, रुक जाती है, रेस्ट फेज बोलते हैं जिसको, रुक जाती है। कहाँ पर रुक जाती है, प्रोफेज फर्स्ट के अंदर, और प्रोफेज फर्स्ट की कौन सी स्टेज के अंदर, डिप्लोटिन स्टेज के अंदर रुक गई। रुकने के बाद जैसे ही पशु प्यूबर्टी एज के अंदर आता है तो यह प्रोसेस क्या हो जाती है, शुरू हो जाती है, और यहाँ से क्या बन जाता है, प्राइमरी उसाइट कंप्लीटली बन जाता है। प्राइमरी उसाइट जो मियोसिस फर्स्ट हुआ, स्टेज रुक गई, कहाँ पर, प्रोफेज फर्स्ट की डिप्लोटिन के अंदर। लेकिन जब बच्चा क्या हुआ, मैच्योर हुआ, तो उसके अंदर क्या बन जाते हैं, प्राइमरी oocyte बन जाते हैं। प्राइमरी oocyte के बाद यहाँ पर मियोसिस फिर होता है। मियोसिस होने के बाद क्या बनते हैं, सेकेंडरी oocyte बन जाती है और पोलर बॉडी बन जाती है, पोलर बॉडी बन जाती है। और यह स्टेज भी क्या हो जाती है, रुक जाती है। यह स्टेज कहाँ पर रुकती है, मेटाफेज सेकंड के अंदर स्टेज रुक जाती है। और यह स्टेज आगे कब शुरू होगी, यह स्टेज जब शुरू होगी जब जो ओवम होगा, जो कि सेकेंडरी oocyte होती है, इसका क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि फर्टिलाइजेशन होने के बाद कुछ ही मिनटों तक हम उसको क्या बोल सकते हैं, ओवम बोल सकते हैं। और उसके तुरंत बाद वह क्या बन जाता है, जाइगोट बन जाता है। और सेकेंडरी पोलर जो बॉडीज होती है वो क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। क्या पढ़ा, उगोनियम था, two N number of chromosome थे, उससे क्या हुआ, मिटोसिस से टू एन बन गए। टू एन बनने के बाद मियोसिस फर्स्ट हुआ और मियोसिस फर्स्ट के अंदर यह स्टेज क्या हो जाती है, प्रोफेज फर्स्ट के डिप्लोटिन स्टेज के अंदर क्या हो जाती है, अरेस्ट हो जाती है। इसके बाद यह स्टेज कब पूरी हो जाती है, जब बच्चा क्या हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, उसके अंदर प्यूबर्टी आ जाती है। प्यूबर्टी आने के बाद क्या बन जाता है, प्राइमरी oocyte बन जाता है। प्राइमरी oocyte बनने के बाद फिर दोबारा से मियोसिस सेकंड होती है और मियोसिस सेकंड के बाद सेकेंडरी oocyte बन जाता है। सेकेंडरी oocyte के साथ साथ सेकंड पोलर बॉडी बनती है। और यह सेकेंडरी oocyte कब कंप्लीट होती है, जब इसका क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है। क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि जो ओवुलेशन होगा, ओवुलेशन होता है वह क्या होगा, सेकेंडरी oocyte का बाहर निकलना, सेकेंडरी oocyte का बाहर निकलना। लेकिन होरस और बीच के केस के अंदर प्राइमरी oocyte का बाहर निकलना होता है। तो <clears throat> जो टेस्टिकल के अंदर स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस थी वह टेस्टिस के अंदर ही पूरी हो जाती थी, लेकिन यहाँ पर यह है ओवरी और ओविडक्ट दोनों दो दोनों के अंदर पूरी होती है। ओवरी के अंदर प्राइमरी oocyte तक और सेकेंडरी oocyte के अंदर क्या क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होने के बाद ही वह स्टेज पूरी हो जाती है, क्योंकि वह मेटाफेज सेकंड के अंदर अरेस्ट हो जाती है। तो यह ओविडक्ट के अंदर और ओवरी के अंदर दोनों के अंदर पूरी हो जाती है। अब जैसे ही प्राइमोर्डियल फॉलिकल था हमारा, प्राइमरी फॉलिकल था, प्राइमरी फॉलिकल के ऊपर एफएसएच हार्मोन ने काम किया, हाइपोथैलेमस से जीएनआरएच निकला, जीएनआरएच ने काम किया किसके ऊपर, एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड के ऊपर। एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड ने एफएसएच हार्मोन छोड़ा, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, इसने काम किया प्राइमरी फॉलिकल के ऊपर। प्राइमरी फॉलिकल से क्या बना, बड़ा होकर ग्राफिन फॉलिकल बना, और ग्राफिन फॉलिकल के ऊपर फिर किसने काम किया, एलएच ने काम किया, और एलएच से क्या ने क्या हुआ फिर यहाँ पर सेकेंडरी oocyte निकले, रप्चर हो गया यहाँ पर ग्राफिन फॉलिकल। तो ग्राफिन फॉलिकल के अंदर जो थीका इंटरना सेल थी, थीका इंटरना सेल या फिर हम जर्मिनल सेल थी, उससे क्या निकलता है, एस्ट्रोजन हार्मोन निकलता है, जिसके कारण क्या होगा, पशु क्या आ जाता है, हीट के अंदर आ जाता है, और उस समय पर वजाइना होगी वो पिंकिश, रेडिश पिंकिश कलर की हो जाती है, और अपने वो सिम्टम्स शो करने लग जाता है, हीट वाले जितने भी सिम्टम्स होते हैं।
ओवम निकला, एलएच ने काम किया, ग्राफियन फॉलिकल रप्चर हुआ, एलएच ने काम किया तो ओवम निकल गया। ओवम को कैप्चर कर लिया इन्फेंडिबुलम ने, तो वहाँ पर क्या बन गई structure, corpus luteum. Corpus luteum क्या करता रहा, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन छोड़ता रहा। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन अगर पशु प्रेग्नेंट नहीं होता तो endometrium PGF two alpha hormone छोड़ेगी और वह कार्पस ल्यूटियम को ख़त्म कर देगी। ख़त्म करने के बाद क्या होता है, प्रोजेस्ट्रॉन लेवल डाउन हो जाएगा और एस्ट्रोजन लेवल क्या होता है, बढ़ने लगता है। और यहाँ से रिग्रेस हुई है तो यहाँ पर एक वाइट स्पॉट बन जाता है जिसको कार्पस एल्बिकेंस बोला जाता है, कार्पस एल्बिकेंस बोला जाता है, कार्पस एल्बिकेंस बोला जाता है। तो जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है यहीं पर समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि सभी को सेशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।